दोस्तों, थ्योरी और प्रैक्टिकल में दोनों में ज़मीन आसमान का फ़र्क होता है। मैं आपको एक एग्जांपल से समझाने की कोशिश करूंगा। जब टीचर मैथ का सवाल सॉल्व करते हैं और जब स्टार्टिंग से लेकर लास्ट तक हमारी समझ में आ जाता है और हम हाँ हाँ करते रहते हैं, सारे बच्चे हाँ हाँ समझ आ गया समझ आ गया, लेकिन जब प्रैक्टिकल इसको करते हैं तो बहुत सारी प्रॉब्लम्स आ जाती हैं, जिस वजह से जब तक वो उस प्रॉब्लम्स को फेस नहीं करेंगे तब तक उसका आंसर हमारी समझ में नहीं आएगा। ठीक है, इसी तरह यूट्यूब का है। जब तक आप यूट्यूब को आप अब किसी की वीडियो देख रहे हो, आप किसी भी क्रिएटर की आप वीडियो देखते हो तो आपको लगता है कि मेरी समझ आ गया आ गया आ गया, मतलब आप हाँ हाँ करते रहते हो, अपने माइंड को सेटिस्फाई कर लेते हो कि हाँ भाई ये मेरे को समझ में आ गया। लेकिन जब आप उसको प्रैक्टिकल करते हो तो तब आपको प्रॉब्लम्स आने लगती है। तो आपको एक साइड में वीडियो प्ले कर लेनी है और एक साइड में उसको इम्प्लीमेंट करते रहना है। अगर मैं टेक चैनल की बात करूँ, जैसा आप किसी भी क्रिएटर्स की वीडियो देखते हो तो भाई आप ये बहुत बड़ी गलती करते हो। आप अगर 10 मिनट की वीडियो है या 8 मिनट की वीडियो, आप सिर्फ 2 मिनट की वीडियो देखते हो, मतलब पूरी भी नहीं देखते यार। जब तक आप पूरी वीडियो नहीं देखोगे तो भाई आपकी समझ में नहीं आएगा। आप बस हाँ हाँ करते रहोगे और अपने आप को सेटिस्फाई करते रहोगे और ओवर कॉन्फिडेंस में आपको, आपको लगेगा कि नहीं ये तो मेरे को आता है, ये तो, ये तो मेरे को आता है, ये तो यार वही बात बता रहा है जो उसने पहली वीडियो में बताई थी, वही भी सेकंड वीडियो में बता रहा है। लेकिन जब तक आप उसको पूरी वीडियो को नहीं देखोगे तो शायद आपकी समझ में नहीं आएगा। जब आप उसको फिर इम्प्लीमेंट करोगे, जब आप उसको प्रैक्टिकल करोगे तो जब तब आपको प्रॉब्लम आ जाएगी। ठीक है, तो भाई आपसे रिक्वेस्ट है आप पूरी वीडियो देखा करो, तभी आपकी बात को समझ में आएगा। तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं, अगर आपका चैनल Monetize है तो आपको ये दो बड़ी MISTAKES नहीं करनी है, अदरवाइज आपके चैनल्स पर लोग विजिट तो करेंगे लेकिन आपके चैनल से भागना शुरू कर देंगे। ठीक है, अब पहली मिस्टेक क्या है वो मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहली मिस्टेक है, जब आपका चैनल Monetize हो जाता है तो आपको, अ, मिड रोल एड का आपके पास ऑप्शंस आ जाता है। ठीक है, आपको पता भी होगा। ठीक है, जब आपकी वीडियोस 8 मिनट से ज़्यादा की होती है, यानी कि 8 मिनट एट एक सेकंड की भी होगी ना, मिड रोल एड का आपके पास ऑप्शंस आ जाता है जब आप चैनल Monetize करते हो। और अगर आपकी वीडियो 8 मिनट से कम की है तो आपके पास ये ऑप्शंस नहीं आता। बेसिकली ये जो ऑप्शंस है ये उन लोगों के लिए जो ट्यूटोरियल्स बनाते हैं, ठीक है, जिनकी मिनट, जिनकी जो वीडियोस होती है वो ट्यूटोरियल बेस होती है, चाहे वो किसी भी चीज़ का ट्यूटोरियल्स बता रहे हो, चाहे वो एडिटिंग से रिलेटेड हो या ग्राफिक्स से रिलेटेड हो या कुछ चीज़ सिखा रहे हो या यूट्यूब की ट्रिप्स टिक्स एंड ट्रिक्स सिखा रहे हो, उसको एक ट्यूटोरियल बना देते हो। तो बेसिकली उनके लिए है। वो क्या करते हैं, उनको लग जाता है कि भाई हमारी वी-, हमारी जो वीडियो है वो है 8 मिनट से ज़्यादा की, यानी कि 8 मिनट जब की ज़्यादा की जब आपके पास वीडियो होती है तो आपको पूरा पूरा अधिकार होता है कि आप अपनी वीडियो पे अपने हिसाब से चाहे जितने एड्स लगा सकते हो। तो भाई आपसे रिक्वेस्ट करूँगा, अगर आप ट्यूटोरियल्स वीडियो बनाते हो और आपकी जो वीडियो है उसका जो ड्यूरेशन वो 8 मिनट से ज़्यादा का है और आप उसके अंदर मल्टीपल सेट लगा देते हैं, तो भाई उससे क्या होता है, जब आपके वीडियोस को क्रिएटर्स देखते हैं, जो सीख रहे हैं आपकी वीडियो से, आपके ट्यूटोरियल से जो सीख रहे हैं लोग, वहाँ पर क्या होता है कि वो बड़े बार बार मतलब आप, आप ये गलती करते हो कि भाई हर एक मिनट हर दो मिनट में आप ऐड लगा देते हो वहाँ पे। तो जैसा लोग क्रिएटर्स देखते हैं, जैसा भाई मैं भी देखता हूँ, तो भाई उससे हर जैसा हमने एक मिनट की वीडियो देखी फिर उसमें ऐड आ गया, दो मिनट की वीडियो देखी फिर ऐड आ गया, तो कहीं ना कहीं परेशान होकर के बंदा बाहर निकल जाता है। ऐसा मेरे साथ भी हुआ है। मैं एक ट्यूटोरियल्स देख रहा था एडिटिंग का, तो उन्होंने क्या था मतलब मिड रोल्स में मल्टीपल ऐड लगा रखे थे। तो भाई जैसा ही मैं कुछ जब सीखने का नया ट्रिक सीख सीखूँ था तो भाई उसके अंदर और एकदम एक मिनट के बाद ऐड आ जाता था, ऐड आ जाता था हर दो मिनट के बाद, एक मिनट के बाद। तो क्या हुआ, मैं उस, उस वीडियो से बाहर निकल गया। फिर मैंने किसी और की वीडियो को देखा जिसमें ऐड नहीं आ रहे थे। तो भाई ये कहीं ना कहीं एक बड़ा आ, मुद्दा है यार। अगर आप ट्यूटोरियल्स वीडियो बनाते हो तो भाई आप मल्टीपल्स ऐड ना लगाएं। अगर आपकी ट्यूटोरियल्स वीडियो है, आप कुछ सिखा रहे हो, तो भाई बेहतर रहेगा अगर आप दो या तीन, तीन मिनट के बाद, तीन तीन मिनट के बाद या दो दो मिनट के बाद, मतलब एक या दो एड्स लगा दो यार पूरी वीडियो में, लेकिन मल्टीपल्स ऐड मत लगाओ। उससे आपको मतलब आप तो सोचोगे कि भाई मल्टीपल्स ऐड आएंगे तो हमारे पास अर्निंग अच्छी आएगी, लेकिन कहीं ना कहीं आप अपनी अर्निंग को ख़राब कर रहे हो मल्टीपल ऐड लगा करके, जहाँ तक कि मुझे लगता है। I hope आपके समझ में आ गया होगा मैं आपको क्या समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है। अब मैं बताता हूँ आपको दूसरा ऑप्शन क्या है, वो है आप रिपीटेड वीडियो। जो आपने एक बार चैनल पर वीडियो डाल दी, आप क्या करते हो, आप गलती क्या करते हो, उसी वीडियो को दोबारा से डाल देते हो। दोबारा डालने का कारण क्या है वो मैं आपको बता देता हूँ। आपने कोई वीडियो डाली अर्निंग से रिलेटेड, आपकी वीडियो लाखों पार हो गई, तो आपने क्या सोचा कि अब मैं इसी वीडियो को दोबारा से डाल देता हूँ। आपने उसी वीडियो को दोबारा से फिर अपलोड कर दिया, उस पर फिर इतना खास व्यूज़ नहीं आया। आप, आपने सोचा कि भाई ये भी उसी से जो मैंने पहले वीडियो डाली जिस पे एक, एक लाख व्यूज़ थे, मैं इसको फिर से दोबारा डाल देता हूँ, हो सकता है इस पर भी लाख व्यूज़ आए, लेकिन ऐसा नहीं है भाई। कहीं ना कहीं इसको यूट्यूब प्रीफर नहीं करेगा। अगर आप सेम वीडियो एक बार डाल रहे, दो बार डाल रहे, तो कहीं ना कहीं आपके चैनल्स को उससे हार्म हो सकता है, नुकसान हो सकता है। तो भाई आप रिपीटेड वीडियो मत डाला करो। हाँ, अगर जो आपको लगता है कि हाँ भाई मैंने एक वीडियो डाल दी और दूसरी वीडियो मतलब आप चाह रहे हो कि मैं दोबारा से इस वीडियो, वीडियो को डालूँ, ये वीडियो मेरा कंटेंट, ये मेरा टॉपिक चल रहा है, तो भाई आपको क्या करना है, उसके अंदर से आगे पीछे से या बीच में से कुछ आपको पार्ट्स वहाँ से हटा देने हैं, तो आप उसको दोबारा से अपलोड, री अपलोड कर सकते हो अपने चैनल पर। तब जा कर के उस पर हो सकता है व्यूज़ भी आए और आपके चैनल्स पर कोई प्रॉब्लम्स भी ना आए। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ आपको ये दोनों बातें अच्छी लगी होंगी। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इसको लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। Thank you.